कि यहां रहा है वह एस वीडियो ने जाता है किस तरीके से जोन होल्ड किया जाता है किस तरीके से स्काउटिंग कि जाती है यह वह सब पूरा का पूरा और इस वीडियो को को शार्ट करने से पहले कि छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं अगर आप चैनल पर नहीं हो भाई प्लिस सपोर्ट दिखाना चैनल को करना सब्सक्राइब इस वीडियो को लाइक नहीं चीह भाई मैंको नहीं चीहाँ चलो मेरे मार्कर पर चलो फटापट लेग और यहां कोई नहीं चलना लेक्ट होती रहती है जाव चैनल करना दे मेरे पीछे तो अचलो बैक अप्टी यहां जल्दी आजा तुम लो लेट नहीं करना मैं स्काउट करना तो कवर दे मेरे को देख लियर लग रहा है मेरे को अचलो मार्क्ट लोकेशन अचलो जाजाज़ यहां से दे रहा है कि इधर वाले से इधर आउट अगए तुम लेट पर लेट पर देख लेग नहीं एक लिए जल्दी आजाओ क्लॉन खाली अपड़ा है सब अब पहले चाहना चाहता हो बेग्रांद में दूड़े सी बूम बाब की यहां जा रही सबको पता हैं यहां पर कितना फास्ट रोटेशन जोन जोन शिफ्ट होते हैं अपने देखा हम लोग मैं किस तरह से स्काउट कर रहा था मेरे टीम मेंट और मेरा कॉल्स क्या रहा था ठीक है तो ऐसा आपको क्लियर कट कॉल रखना आप आईजल हो या इवन आप टीम मेंट हो अपने टीम के मतलब आइजल नहीं वी में अपूरा प्रॉपर समझाना कि में यह चीज कर रहा हो तूछ एचीज कर और आप बढ़ना है तो आप भी एचीज को ट्राइब कर सकते हो क्लियर कट रखो और हर चीज को फिक्स रखो एसा निकिक अभी कॉन क्या कभी यह कभी और आप पूरी वीडियो देखना और कॉल सुनना कि मैं मेरे क्या कॉल्स रहते हैं और हम कैसे कैसे आगे बढ़ते मैंच में ठीक है अब सुनो अब यहां पर आपने क्लियर लिस्टोना होगा मैंने क्या कॉल दिया कि बढ़ि तुम तीनों राइट कंपॉर्ण मैं अकेले लेफ्ट पर जा रहा हूं यह मैं आसे क्यों कि आप तुम लोग सोच रहोगे यह बैसिकली स्प्लिट और कंपॉंड वाला थेको बहुत सारे मैं आपको बताया पिस्टियारी वीडियो के आपने ने देखे तो पहले तो हाँ आए बटन में देख दी रखी इस वीडियो के बाद आप उसको देख लेना देखना चाहो तो यहां पर बैसिकली मैं स्क्यों के बंश्यों के रहा कि अनीमी और अगे हैं की और ऊक्किल कर सकते हुए kar अगे करते हैं और मेरे कॉल्स को सुनना द्यान से तरह को सुनना हम किस तरह से स्काउट करेंगे और किस तरह थे जोन बने थे और आगे मूवन करके एक वाइब किया था तो वीडियो पूरी देखना इधर देख रहा हूं यहां पर दो साइट देखता हूं कोई बात में थोड़ा बटो लेगा आए ऐसे कोई नहीं आईगा अगर जोन आलका सापर आईगा ना तो अपर ही चलेंगे यह वाले पर अच्छा रएगा के लिए अगर आप मेरी वीडियो को काफी पहले टाइम से देखती है रहा जो मेरी पपजी मोबाइल कंपेरिटिव के जिसके अंदर 70 प्लस वीडियो जे मेरी उस प्लेलेस में आपको पता होगा मैं हमेशा सही चीज करता हूं और बोलता भी हूं आपको भी और मतलब में करत आना है आपको यही चीज़ करनी है अप एंड मोमेंट पर जब आपका जोन बने गाताब प्रिडिक्ट या बोलू की मारकर नहीं लगा सकते भाई बहुत गलत सीन हो सकते हैं आपको यह चीज़ पहले से करनी है आप मारकर तीन मारकर भी लगा सकते हैं एक नॉर्मल शिफ् क्योंकि mostly क्या रहता यह देखो एक तो वैसे यह सेनों के इसमें काफी fast zone shifts होते हैं आपको पता है तो आपको क्याना है कि हर zone जैसे बनता है तो अगरे zone का सोच के चलना है ठीक है तो यह टिप थी अभी फटा पट से वीडियो को रेजिम करते हैं अग्यार नहीं ऑटो होनी चीज़ गड़ी आई गड़ी अपर जो में मारकिया है अलां उपर जाकरों के बंदे मेरे मारकर बंदे आवाद किसके और यह बंकर नहीं तोड़ी कि आप आप इस अब कर दो कि आप इसाला यहां पर विंडो भी नहीं है तो अपने पास ही रहे गा ऑवी तो दो तीन जोन तक तो एक एक खाएगा वो देखो किसके फेवर में जाता है बाकी अभी तक का तुमे को लगता निए इस स्ट्राटिग में अट टाट निए अभी त इसको गाइस कहते हैं प्रीस काउटिंग शॉट में बताता हूं फटाफ़से प्रीस काउटिंग अपने एनिमीज की पेले जैसे ही इनफर्मेशन रखके चलते हूं या बोलू कि इनफर्मेशन आपके पास पूरी है इसको कहते हैं बेसिकली प्रीस काउटिंग करके रखते हो यह मेरे मारकर पे बंदे हैं या हो सकते पॉसिबिलिटी पका है तो यह बहुत चोड़ी सी टीप है वन सेगें बट ट्रस में कंपरेटिव में स्पेशली बड़ी-बड़ी स्क्रिम्स आई लेवल की स्क्रिम्स एं हाई लेवल की टूर्नामेंट्स में यह काफी कारगर सिध होती है काफी इंपोर्टेंट चीज़े सो मेक शोर आप इस इन सब चीजों का ध्यान लखो एंड अभी वीडियो को आग अशा भी ब्लू मारकर पे उपर अभी रुकते चोड़ ऑख फिर पता ने कितने बंदे साले उपर अब अब ब्लू मारकर ने क्टिके मेरे पर एंगल ज्यादा नहीं है तुम को तुम दीखे तो मानना में दूसरी कवर करता हूं एंगल फिर ने को नहीं दिख सकते हैं यहाँ पर मतलब की मेरी टीम जो कर रही थी वह इसको कहते हैं 360 डिगरी प्री स्काउटिंग मतलब की प्री स्काउटिंग का मतलब तो आपको मेरे थोड़े देर पहले बताए अगर आपने स्किप कर रहा है तो भाई थोड़ा से पीछे जाओ और जान लो वह चीज क्या हो होती है तो बस हम यहाँ पर 360 डिगरी प्री स्काउटिंग कर रहे थी कि ताकि पता चले हमारे पूर चारो चरफ कहां कहां पर बंदे हैं पूरी 360 डिगरी की इंफर्मेशन हम कलेक करें ताकि नेक्ट जोन में मूव करने के लिए हमको काफी ज्यादा आसानी हो ठीक है तो य अब हमन करते हैं वीडियो को रिजूम करते हैं नहीं भी तक तो कुछ है नहीं सब्सक्राइब को लग रहा है एक तो बनना चीव अब तो उसके बाद में को लगता लास्ट में आएगा देखने हैं अब ही तो वाटर इलिया 20% है यह लफ्टा कि अब्सक्राइब सब लोग अब गाइस अब गाइस अब आपने वीडियो स्कुप्टिंग यह बहुत ज्यादा बेनिफिट्स होते हैं यह बहुत छोटी सी टीप है लेकिन जो इसका इंपेक्ट गेम में पड़ता है वह बहुत बड़े तरीके से पड़ता है तो आपको पता है यहां पर मैंने मेरी ट पता है यहां से जोन में कैसे एंटर करना है एंड उपर उस कंपाउन में जाके उन बंदों से किस तरह से फाइट लेनी ठीक है अफकोस देखो यह प्री स्कॉटिंग का यह मतलब नहीं होता है कि हमेशा आप चार के चार बंदे बिना नौक होए सामने वाले टीम को सब्सक्राइब करने में काफी ज्यादा आसानी रहती है अभी फटा फट से आपको फाइट दिखाता हूं देखो हमने किस तरीके से हमने को फाइदा मिला हमारी को जो इंफर्मेशन थी कि वह उपर बंदे हैं तो उस वज़े से हमने कितना इजिली फाइट को निकाला आग इजी इजी आजा वाजा एक कर क्या हूं उपर बंदे तो है पका यह ते गाड़ी पी पड़ी है आमें बोला ना पका बंदा इधर ही आया था मतलब ध्यांस आप साप बनाओ अंदर रूम वूम में या बार उपन में चलो नेट्वेड करो अधर नेट वाड़ करो अब गाइस पता ना मोस्टली न्यू प्लेर्स के साथ क्या रहता है वह ऐसी सिच्वेशन में काफी ज़्यादा पैनिक कर जाते हैं और जहां पर वो लोग इजी ली वाइप कर सकती किसी स्कॉर्ड को वह और उल्टा गंदे तरीके से मारका जाए अब देखो गाईस अगर कूल होकर खेलो अग्दम कामली खेलो और देखो अभी आप यहां पर हमारे दो बंदे डाउन थे जिसमें से हमारा में इसल्टर स्टैबर नौक था और दूसरा इसल्टर करन नौक था अब बचे कॉन थे मैं और क्लॉन ठीक है अब देखो आप यहां पर कितना हम इसीली करना है पैनिक करोगे तो इजी से इजी फाइड भी आप कुत्ते के तरह हार जाओ गया मतलब बिवकुफ के तरह हार जाओ गया तो वह चीज़ नहीं करनी पैनिक मत करो स्टे काम एंड जस्ट्रस्ट यॉर स्किल्स एंड स्ट्रेडिजिस टेक अभी देखो फटापट अरे पपा बोलते हैं तु किदर है तु किदर मार्क दे मेरे को दिख रहा नहीं है यह टेंशन नहीं लिए तु गांड़ा अपन बैठे अभी मजा है हैं क्लॉन अब गाइस आप पर आपने देखा मेरे पास आइफॉन 20 होने के बाव जूद और उपर से तीन मेने के बाद स्कृम जिखल रहा हूँ उसकी बाद भी अब देखो कितना इजीली मेने स्कौर्ड वाइब करा है क्यूं कि बाई मेरे को एक्स्पिरेंस है मैं इन सब सिच्वेशन में काफी ज्यादा खेल चुका हूं काफी जज़्यदा इसी साइप इसाइप की स्कौर्ड वाइब कर ज तो यहां पर मैंने वहीं किया मेरे को पता था प्रीफायर एंड बंदों को नॉकिन फिनिशी देना यहां पर अगर छोड़ता हूं किसी को नॉक करके तो भाई प्रॉब्लम थी तो मैं सिधा वहीं चीज़ की आपने स्किल्स पर चुछ किया भले मेरे पास आइफॉन 20 लेकि तब काफी कुछ चीज सीखने को मिली होगी जो के शायद आप आपने आज तक किसी की चैनल या किसी की यूटूब वीडियो पर शायद ही देखा हो और अगर कुछ सीखने को मिला हो मेक शोर तो सब्सक्राइब देट चैनल और बेल आइकन जरूर दबाना था कि आपको नो होफफुली ऐसा हो पाएगा एंड ठीक है अभी के लिए आज के लिए तना ही बाइबाइ टेक केर एंड शी यू गाइज टुमोरो या आफकोस टुमोरो